Hello everyone, welcome to BookLessIQ. आज की इस वीडियो में ntpc एग्जाम का एनालिसिस करेंगे और आज 15 फरवरी फर्स्ट शिफ्ट में लगे सभी क्वेश्चन एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको डेली एनालिसिस करवाता हूँ और आगे भी जितने एग्जाम होंगे उन सबको एनालिसिस कराया जाएगा, जैसे ग्रुप डी, एसएससी और ntpc की जितने भी एग्जाम होगी उसको इस चैनल पर एनालिसिस करवाया जाएगा और सभी क्वेश्चन 100% रियल और ऑथेंटिक होंगे। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। और सबसे पहला क्वेश्चन है, भीम का फुल फॉर्म क्या होता है? आपको पूछा गया था भीम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो भीम का फुल फॉर्म होता है भारत इंटरफेस फॉर मनी। तो याद रखना है भीम का फुल फॉर्म है Bharat interface for money. Next question आपको पूछा गया था भारत के कौन से प्रधानमंत्री जिनका जन्म स्वतंत्रता के बाद हुआ है, तो इसका सही आंसर होगा नरेंद्र मोदी। और आपको पता ही है वर्तमान प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी और इनका जन्म स्वतंत्रता के बाद हुआ था और ऐसे ये एकमात्र प्रधानमंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? तो आपको पूछा गया था फर्स्ट वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब मनाया गया था, तो इसका सही आंसर होगा 1974। तो याद रखना है पहला पर्यावरण दिवस मनाया गया था 1974 को। उत्तर प्रदेश सरकार को गुमराह लापता बच्चों की खोज व बचाव के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑपरेशन मुस्कान। तो आपको याद रखना है उत्तर प्रदेश सरकार ने गुमराह लापता बच्चों की खोज और बचाव के लिए ऑपरेशन मुस्कान चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था 78वीं भारत छोड़ो आंदोलन वर्षगांठ कब मनाई गई है? तो इसका सही आंसर होगा 8 अगस्त 2020 को। तो आपको याद रखना है 78वां भारत छोड़ो आंदोलन का वर्षगांठ बनाया गया था 8 अगस्त 2020 को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था एमबी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एमबी का फुल फॉर्म होता है मेगाबाइट। मेमोरी से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो जितनी भी मेमोरी के बारे में डिटेल आपको देखकर जानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया था इनमें से कौन यूनेस्को लिस्ट में शामिल नहीं है? तो आपको एग्जाम में 4 ऑप्शन मिले थे। तो वहाँ पे दिया हुआ था सूर्य मंदिर उड़ीसा, फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश और नेक्स्ट दिया हुआ था एलिफेंटा की गुफा कर्नाटक। तो इसमें से आपको बेमेल बताना था कौन सा है, तो इसमें बेमेल हो जाएगा एलिफेंटा की गुफा कर्नाटक, क्योंकि एलिफेंटा की गुफा है महाराष्ट्र में, सूर्य मंदिर है उड़ीसा में, फतेहपुर सीकरी है उत्तर प्रदेश में, जबकि एलिफेंटा की गुफा है महाराष्ट्र में, न कि कर्नाटक में। लगातार 2 बार गोल्ड मेडल जीतने वाले भारत के पैरा ओलंपिक कौन बने थे? तो इसका सही आंसर होगा देवेंद्र झाझरिया। तो याद रखना आपको 2 बार गोल्ड मेडल जीतने वाले भारत के पैरा ओलंपिक बने थे देवेंद्र झाझरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 50 रुपए के नोट पर किसका चित्र अंकित है? तो इसका सही आंसर होगा हम्पी। तो याद रखना है 50 रुपए के नोट पर है हम्पी का चित्र। साथ ही आपको याद रखना है हम्पी है कर्नाटक में। 2000 रुपए के नोट पर है मंगलयान का चित्र। 500 रुपए के नोट पर है लाल किला का चित्र। 200 रुपए पर है सांची का स्तूप और सांची का स्तूप है मध्य प्रदेश में और सांची के स्तूप का निर्माण कराया था सम्राट अशोक ने। 100 रुपए के ऊपर है रानी बाव का चित्र, रानी की बाव है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मैरी कॉम किस राज्य की निवासी है? तो इसका सही आंसर होगा मणिपुर। तो आपको याद रखना है मैरी कॉम है मणिपुर से। साथ में आपको ये भी याद रखना है मैरी कॉम किस खेल से संबंधित है, तो मैरी कॉम है बॉक्सिंग से संबंधित। संयुक्त अरब अमीरात ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को यूएई के किस सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है? तो इसका सही आंसर होगा जायद मेडल। तो ये भी आपको याद रखना है यूएई का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जायद मेडल और इसे सम्मानित किया गया था भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइव पॉइंट सम वन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर होगा चेतन भगत। तो याद रखना है फाइव पॉइंट सम वन के लेखक का चेतन भगत। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, टाइफाइड फीवर रोग किससे संबंधित है? तो याद रखना है टाइफाइड फीवर रोग है जीवाणुजनित। तो आपको जितने भी रोग है उनके बारे में याद रखना है कि कौन सा रोग किससे संबंधित है। हाल ही में 500 टेस्ट विकेट लेने वाले सातवें गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो इसका सही आंसर होगा स्टुअर्ट ब्रॉड। तो याद रखना आपको 500 टेस्ट विकेट लेने वाले सातवें गेंदबाज बने हैं स्टुअर्ट ब्रॉड। अब आपको कमेंट में बताना है कि 500 टेस्ट विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज कौन बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, असम का मुख्यमंत्री कौन है? तो याद रखना है असम के मुख्यमंत्री है सर्बानंद सोनोवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, रण उत्सव किस राज्य में बनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा कच्छ। और आपको याद रखना है कच्छ है गुजरात में। चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस भरी होती है? तो चिप्स के पैकेट में भरी होती है नाइट्रोजन गैस। और यह भी आपको याद रखना है इसको इसलिए भरा जाता है क्योंकि इसको ऑक्सीकरण को रोकने के लिए भरा जाता है। कोशिका का पावर हाउस किस अंग को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा माइटोकॉन्ड्रिया। तो याद रखना है कोशिका का पावर हाउस है माइटोकॉन्ड्रिया। मांगला त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो मांगला त्यौहार मनाया जाता है मेघालय और नागालैंड में। तो आपको अच्छे से याद रखना है वांगला त्यौहार मनाया जाता है मेघालय और नागालैंड में। साथ ही आपको याद रखना है गारो समुदाय द्वारा नवंबर के महीने में फसल कटाई से संबंधित एक उत्सव है जिसका नाम है वांगला। गारो भाषा में वांगला का अर्थ होता है ढोल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1976 में हुए किस संविधान संशोधन को लघु संविधान भी कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा बयालीसवां संशोधन। तो आपको याद रखना है बयालीसवें संशोधन को बोलते हैं लघु संविधान। किस धातु का नाम वोल्फ्राम है? तो इसका सही आंसर होगा टंगस्टन। तो आपको याद रखना है टंगस्टन का नाम है वोल्फ्राम। साथ ही इसको आपका सिंबल भी याद रखना है, टंगस्टन का सिंबल होता है डब्लू और इसका एटॉमिक नंबर होता है 74। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था विश्व प्रसन्नता सूचकांक 2020 में भारत की रैंक क्या है? इसका सही आंसर होगा 144। तो आपको याद रखना है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में इंडिया की रैंक है 144। साथ आपको यह भी याद रखना है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को जारी करता है संयुक्त राष्ट्र और इसमें इस बार शामिल हुए थे 156 देश, जिसमें फर्स्ट रैंक रही थी फिनलैंड की। यह भी आपको याद रखना है लगातार तीन बार वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में पहले नंबर पर है फिनलैंड, दूसरे नंबर पर है डेनमार्क और तीसरे नंबर पर है स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चौंतीसवां ला लीगा खिताब किसने जीता है? इसका सही आंसर होगा रियल मैड्रिड। तो ये आपको याद रखना है चौंतीसवां ला लीगा खिताब जीता है रियल मैड्रिड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम राष्ट्रीय सलाहकार कौन बने हैं? यानी भारत के पहले नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर होगा ब्रजेश मिश्रा। तो आपको याद रखना है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बने हैं ब्रजेश मिश्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोलकुंडा का किला कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर होगा हैदराबाद। और आपको पता है हैदराबाद है तेलंगाना में। तो आपको याद रखना है गोलकुंडा का किला है हैदराबाद में। इस दुर्ग का निर्माण वारंगल के राजा ने चौदहवीं शताब्दी में करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, हाल ही में फॉर्मूला वन स्पेनिश 2020 किसने जीती है? तो इसका सही आंसर होगा लुइस हैमिल्टन। तो आपको याद रखना है फॉर्मूला वन स्पेनिश 2020 जीती है लुइस हैमिल्टन ने। गांधी जी ने नमक सत्याग्रह कहाँ पर किया था? इसका सही आंसर होगा साबरमती आश्रम, जो कि अहमदाबाद में है। अब इस क्वेश्चन की डिटेल देखते हैं। ये ऐतिहासिक सत्याग्रह कार्यक्रम गांधी जी समेत 78 लोगों द्वारा अहमदाबाद साबरमती आश्रम से समुद्र तटीय गांव दांडी तक पैदल यात्रा करके 22 मार्च 1930 को नमक हाथ में लेकर नमक विरोधी कानून का भंग किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद नाइटहुड की उपाधि ले ली थी? तो इसका सही आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर। तो आपको याद रखना है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद नाइटहुड की उपाधि ले ली थी रविंद्रनाथ टैगोर ने। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, सीएजी की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही आंसर होगा राष्ट्रपति। तो आपको याद रखना है, सीएजी की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। सीएजी को हिंदी में बोलते हैं नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज के चुनाव कौन करवाता है? तो इसका सही आंसर होगा निर्वाचन आयोग। तो आपको याद रखना है, पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है। साथ ही आपको याद रखना है, पंचायती राज आता है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस में। अगर अनुसूची की बात करें तो अनुसूची आता है ग्यारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ऊर्जा की इकाई क्या है? तो ऊर्जा की इकाई हो जाएगी जूल। तो आपको याद रखना है, ऊर्जा की इकाई है जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर होगा सखी। तो आपको याद रखना है, स्मृति ईरानी ने लॉन्च किया है सखी ऐप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बीसीसीआई का अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही आंसर होगा सौरव गांगुली। तो आपको याद रखना है, बीसीसीआई के अध्यक्ष सौरव गांगुली। गुंडी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो गुंडी राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा तमिलनाडु में। हाल ही में एचडीएफसी बैंक के नए सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो इसका सही आंसर होगा शशिधर जगदीशन। तो आपको याद रखना है, एचडीएफसी बैंक के नए सीईओ बने हैं शशिधर जगदीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के निधन के बाद नए राष्ट्रपति कौन बनता है? तो इसका सही आंसर होगा उपराष्ट्रपति। तो आपको याद रखना है, राष्ट्रपति के निधन के बाद राष्ट्रपति बनते हैं उपराष्ट्रपति। अगर उपराष्ट्रपति का भी निधन हो जाए तो फिर राष्ट्रपति बनते हैं मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद संविधान के किस भाग को जोड़ा गया था? तो इसका सही आंसर होगा नाइन ए। तो आपको याद रखना है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन में नाइन ए को जोड़ा गया था। साथ ही आपको याद रखना है, उन्नीस सौ बानवे में संविधान का चौहत्तरवां संविधान हुआ था। इसके अंतर्गत नगर पालिकाओं के संगठन और कार्य के संबंध में एक निश्चित दिशा निर्देश दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय घाटे की स्थिति से निपटने के लिए सरकार कौन सा बिल जारी करती है? तो इसका सही आंसर होगा ट्रेजरी बिल या टी बिल। तो आपको याद रखना है, वित्तीय घाटे की स्थिति से निपटने के लिए सरकार ट्रेजरी बिल पारित करती है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जितने भी एग्जाम होगी उसका एनालिसिस करवाया जाएगा। Thank you watching this video, have a nice day.